Hello everyone, welcome back to Binge Cravings. और आज हम बनाने जा रहे हैं tilkut. Recipe बहुत ही आसान है और सर्दियों के लिए तो ये recipe बहुत ही बढ़िया है, क्योंकि सर्दियों में तिल से हमारे शरीर को गर्माहट मिलती है, जिसकी वजह से हम बीमारियों से दूर रहते हैं। और ये recipe makar sankranti और sakat chauth पर भी बनाई जाती है। Recipe बहुत ही आसान है और अगर आपको आज की recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर subscribe करें, क्योंकि आप सभी का subscription मेरा motivation है। साथ ही पास बने बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आप तक मेरे हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो आज की recipe के लिए मैं ले रही हूँ दो सौ पचास ग्राम्स तिल। tilkut बनाने के लिए हमें सफ़ेद तिलों का यूज़ करना है। तिल को हम लो फ्लेम पर भून लेंगे। तिल भूनते समय इस बात का ध्यान रखें कि आप सारे तिलों को लगातार स्टर करते रहें, क्योंकि अगर कुछ तिल ज़्यादा सिक गए और कुछ तिल कम आ, सिके या फिर कच्चे रह गए तो उसकी वजह से हमारे tilkut का टेस्ट ख़राब हो सकता है। इतने तिलों को भूनने के लिए हार्डली हमें पाँच मिनट का समय लगता है। तिलों को हमें एकदम लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक ही भूनना है। तो यहाँ पर तिल भुन चुके हैं और अब मैं गैस की फ्लेम बंद कर रही हूँ और हम इन्हें पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। तो तिल अब पूरी तरह से ठंडे हो चुके हैं और अब बारी आती है इन्हें पीसने की। हमेशा ध्यान रखें कि जब भी आप तिल पीसें वो पूरी तरह से ठंडे हों, वरना इन्हें पीसते वक्त इनसे तेल अलग हो सकता है। और ये चले हमारे तिल पीसने के लिए और हमारे तिल पिसकर एकदम तैयार हैं। तिलों को हमें पल्स मोड पर पीसना है जिससे इनसे तेल अलग ना हो। और आप ये समझिए कि जो ये तिल भूनने का प्रोसेस था वही इस recipe का सबसे लंबा पार्ट था। बाकी तो इस recipe को बनाने में हमें मिनटों लगते हैं। तो यहाँ पर सारे पिसे हुए तिल को मैंने एक बड़े बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है और अब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ बूरा। हमें यहाँ पर बारीक वाला बूरा यूज़ करना है, मोटा वाला बूरा यूज़ नहीं करना है। बूरा की क्वांटिटी है पाँच सौ ग्राम्स। इसके अलावा मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ बारीक कटी हुई मेवा, एक टेबल स्पून इलायची पाउडर। मेवा कौन सी और कितनी क्वांटिटी में रखनी है वो आपके टेस्ट पर डिपेंड करता है। अब सारी चीज़ों को हमें मिक्स करना है। और यहाँ पर मैं आपको अपनी गलती बताने जा रही हूँ कि जो बूरा मैंने इसके अंदर ऐड किया था वो मैंने बिना छाने इसके अंदर ऐड कर दिया, जिसकी वजह से आप देख सकते हैं कि इसके जो लम्ब्स हैं वो दिखाई दे रहे हैं और मुझे हाथ से तोड़ने पड़ रहे हैं। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि जब आप पिसे हुए तिल में बूरा ऐड करें तो उसे स्ट्रेनर से छान लें, ताकि आपको मेरी तरह इस तरह से प्रॉब्लम ना आए। एक्चुअली जो बूरा मैंने डाला था तो मुझे लगा कि इसके अंदर लम्ब्स नहीं हैं, क्योंकि फ्रेश पैकेट मैंने खोला था, बट क्योंकि बूरे की टेंडेंसी होती है इस तरह से थोड़ा थोड़े इसमें लम्ब्स आ जाते हैं, तो इस वजह से मुझे ये प्रॉब्लम आ रही है। तो आप इस बूरा को डालने से पहले ज़रूर छान लें।
और अब बारी आती है tilkut को सर्व करने की। सर्व करने के लिए मैं एक बोल में इसे ट्रांसफ़र कर रही हूँ और ऊपर से मैं इसे बारीक कटे हुए हरे पिस्ते से गार्निश करूँगी। बहुत सारे लोग tilkut बनाते हुए उसके अंदर मेवा का यूज़ नहीं करते हैं, लेकिन आप अगर इस तरह से बारीक कटी हुई इसके अंदर मेवा ऐड करेंगे तो इससे इसका टेस्ट और इसका जो टेक्सचर है वो बहुत ही बढ़िया हो जाएगा। आज की इस recipe को आप ज़रूर try करें और ये recipe आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताएं। फिर मिलती हूँ एक नई recipe के साथ। Till then take care and keep watching Binge Cravings.